So hello everyone, welcome back to our channel, this is Saturn Capital. तो चलिए सेक्शन में हम बात करेंगे कल के लिए कौन से बेहतरीन STOCKS हैं जिसमें आप पोजीशन बना सकते हैं। एंड ट्वेंटियथ को हमने आपको दिया था कुछ STOCKS जहां पे हमने ट्वेंटी में पोजीशन बनाया था, तो उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा उसके लिए रिगार्डिंग बात करेंगे। कल हम वीडियो नहीं डाल पाए because we are in meeting with some client, ताकि हम अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर पाए। So due to the late night हम कल वीडियो नहीं डाल पाए, सॉरी फॉर that. और आज हमने मार्केट में आपको व्हाट्सएप पे अपडेट भी किया था कि मार्केट में अभी देखना है कि निफ्टी हमारी स्ट्रैटेजी में जब मैच हो तब हम जाके अपना पोजीशन बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि ये वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए है, मोटो है सिखाना, आप फोकस करिए लर्निंग पे। सो, ये रहा हमारा परफॉर्मेंस सीट जहां पे ट्रेडिंग जर्नल हम मेंटेन करते हैं। एंड इक्कीस दो को जो हमने STOCKS दिया था, जहां पे हमने इक्कीस दो को पोजीशन बनाया था, वो था Triveni engineering and Deepak nitrite. तो इक्कीस को कैसा परफॉर्म किया था, इक्कीस को हमने कब पोजीशन बनाया था, कितने पे पोजीशन बनाया था, वो इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ हम मेंशन करेंगे, अपडेट करेंगे, तो वो इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अपने एंजल के डीमेट अकाउंट पे जाते हैं और देखते हैं त्रिवेणी में हमने कब पोजीशन बनाया था। सो ये रहा त्रिवेणी। सो त्रिवेणी का अगर हम हाई और लो की बात करें, सो बाईस को जो आज हो गया बाईस, और इक्कीस का जो हाई लगा था वो लगा था three fifty four point six zero और उससे पहले three fifty five point four five का हाई लगा हुआ था, और आज का जो हाई लगा है वो थ्री फिफ्टी थ्री का हाई लगा हुआ है। अभी मार्केट में क्या करना है, हमारा व्यू जो कि वीकली था, आप देखो हमने यहाँ व्यू भी दिया था, हमारा वीकली व्यू है, उस हिसाब से हमने अपना स्टॉप लॉस भी सेट किया था। हम मार्केट में कब घुस पाए, that is important. सो आपको हमने बताया था। सो, अगर हमने आपको बताया था कि थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम पोजीशन बनाएंगे, तो इक्कीस तारीख को अगर हम देखें तो ये कहीं यहाँ पे हमारा स्ट्रेटेजी मैच होता है। सो, आप देखो यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल भी बनना शुरू हो गया था यहाँ, और ट्वेंटी मूविंग एवरेज पर फिफ्टी नीचे, स्टॉक्स के एस I twenty की तरफ और आर एस I fifty के ऊपर। तो हमने यहाँ कहीं पोजीशन बनाया था, तो ये था थ्री फिफ्टी का हाई लगा था, हमने three forty nine point seven five में पोजीशन बनाया हुआ है, तो इसको हम मेंटेन करेंगे। तो ये थ्री फोर्टी एट की जगह लगभग three forty nine point seven five के अराउंड हमारा पोजीशन यहाँ मेंटेन है। सो आप देखो उस हिसाब से हमारा five thousand six fifty two का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो आता है। आ, ये मैक्सिमम लॉस है और मैक्सिमम प्रॉफिट ग्यारह हजार तीन सौ पांच का है, तो ये लेकर हम मेंटेन कर रहे हैं। दूसरी अगर देखें हम दीपक नाइट्राइट, कि दीपक नाइट्राइट का परफॉर्मेंस कैसा रहा, सो आ जाइए यहाँ लगा लेते हैं हम दीपक नाइट्राइट।
सो दीपक नाइट्राइट पहले डे बेसिस पे हम देख लेते हैं, डे बेसिस पे कैसा परफॉर्मेंस रहा। सो, इक्कीस तारीख को इसका हाई कितना लगा था, इक्कीस तारीख को हाई लगा था टू थ्री सेवन एट के अराउंड हाई लगा हुआ था इसका, और उससे पहले की क्लोजिंग थी टू थ्री सिक्स एट के अराउंड। सो लगभग ten points, ten to fifteen points ऊपर की हाई लगा हुआ था। अभी भी हमारी स्ट्रैटेजी पे हमारा टारगेट क्या है, लगभग चौबीस सौ रुपए का पहला टारगेट है कि चौबीस रुपए का क्रॉस करेगा, और ऑलरेडी तेईस सौ सत्तर का एक रेजिस्टेंस हमें यहाँ दिख रहा है। हमने इसमें पोजीशन बनाया था थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम पे इक्कीस तारीख को, तो कहाँ हमने पोजीशन बनाया था लगभग, सो, ये हो गया हमारा इक्कीस, और जैसे ही हमारी स्ट्रैटेजी यहाँ कहीं मैच हुई थी तेईस सौ बत्तीस रुपए के अराउंड, तो हमने यहाँ पे एक पोजीशन बनाया था तेईस सौ बत्तीस से लेकर तेईस सौ पचास के अराउंड। तो हमारा जो पोजीशन बना है वो है तेईस सौ बत्तीस के अराउंड हमारा एक पोजीशन बना है, किसमें, दीपक नाइट्राइट में। तो हम यहाँ मेंटेन कर लेंगे, देखते हैं दीपक नाइट्राइट तेईस सौ बत्तीस में हमारा पोजीशन यहाँ बना है। तो ये हो गया तेईस सौ चालीस, जबकि हमने पोजीशन बनाया तेईस सौ बत्तीस में थर्टी क्वांटिटी। अब हमारा देखो फाइव वन सिक्स जीरो का मैक्सिमम लॉस आ गया और सेवन पॉइंट फोर परसेंट का रिस्क आ गया। सो जैसे ही पच्चीस सौ टच होता है तो हमारा फाइव वन is to one का रेशियो बुक हो जाएगा। तो ये दो स्टॉक्स हैं, हमको ट्रैक करते रहना है। अभी भी आ, काफी अच्छा मोमेंटम दिख रहा है। तो नेक्स्ट टारगेट चौबीस सौ चौबीस सौ बाईस के अराउंड है, तो आएगा तो हम एक प्रॉफिट भी बुक करेंगे, बुक करें आ, बुक करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि कल के लिए कौन से बेहतरीन स्टॉक्स हैं जिसमें हम पोजीशन बना सकते हैं। तो स्टॉक्स ढूंढे कैसे, आपको कैसे पता चलेगा, तो कोई बात नहीं, एंजल का डीमेट अकाउंट बेस्ट है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो आप हमारे थ्रू नीचे लिंक में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हो, और उसके थ्रू आप एक एंजल का डीमेट अकाउंट खोल सकते हो, जहां पे हमारी भी हेल्प होती है और आपकी भी हेल्प होगी। यहाँ पे चले जाना है होम पे, और उस जगह से स्टॉक्स ढूंढना है जहां पे बड़े प्लेयर पोजीशन बना रहे हैं, जहां पे हमें पता है कि इन्होंने पोजीशन बनाया हुआ है। और आ जाना है हमें डेरिवेटिव ट्रेंड नेचुरल पे, डेरिवेटिव मार्केट में हम आ जाएंगे और सबसे पहले चले जाएंगे शॉर्ट कवरिंग की तरफ, जहां पे कम परसेंटेज भगा हुआ होता है, और ये देखेंगे कि क्या ये हमारी स्ट्रैटेजी पे मैच हो रहा है नहीं हो रहा है। सो, पहला देखते हैं टाटा कम्युनिकेशन, यहाँ टाटा कॉम आ गया। सो टाटा कम्युनिकेशन देखते हैं कि हमारी स्ट्रैटेजी पे मैच होता है कि नहीं होता है। तो आ जाते हैं हम थ्री आवर्स के चार्ट पे एंड फोर आवर्स के चार्ट पे देखें तो ये ये तो दीपक नाइट्राइट है, सॉरी ये हो गया हमारा Tata communication four hours and three hours के चार्ट में। सो थ्री आवर्स के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे। पहला कंडीशन होता है मैच, ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता है स्टॉक आर एस आई, दूसरा कंडीशन मैच, और तीसरा फिफ्टी से ऊपर आर एस आई, तो थर्ड कंडीशन हमारा होता है मैच। तो पहला टाइम फ्रेम हमारा मैच हो गया, दूसरा टाइम फ्रेम भी हमारा मैच होना चाहिए।
सो देखते हैं फोर आवर्स के टाइम फ्रेम में क्या आता है। तो देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, पहला कंडीशन मैच हो गया। Stochastic R S I forty nine है, तो हो सकता है यहाँ से मुड़ के जाए, तो ये दूसरा कंडीशन पार्शियली मैच है। और तीसरा फिफ्टी से ऊपर आर एस आई, तो तीसरा कंडीशन मैच है। तो हम इसमें एक पोजीशन बना सकते हैं। हमारा टारगेट क्या होगा, वन एट नाइन फोर के अराउंड हमारा एक टारगेट होगा। अगर हम इसमें वीकली देखें, सो अगर हम वीकली इसमें अगर पोजीशन बनाना चाहें तो वीकली आप देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता है स्टॉक आर एस आई, फिफ्टी से ऊपर R S I. So weekly काफी अच्छा मैच हो रहा है। हमारा वीकली टारगेट हो सकता है उन्नीस सौ सत्तर के अराउंड हमारा यहाँ वीकली टारगेट हो सकता है। और यहाँ एक पैटर्न भी बना हुआ है, डब्ल्यू पैटर्न, जो कि यहाँ पे ब्रेकआउट है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो उन्नीस सौ सत्तर कहीं नहीं गया है। सो हमें व्यू क्या लेके चलना पड़ेगा, सो डेली या वीकली का व्यू आप लेके चल सकते हैं। सो हम यहाँ अभी लेते हैं क्योंकि हमें प्रॉफिट बनाना है और हम उसको ट्रेल करते जाएंगे, तो हम यहाँ पे थ्री आवर्स का व्यू लेंगे और उसके हिसाब से हम अपनी स्ट्रैटेजी को सेट करेंगे। तो देखते हैं थ्री और फोर आवर्स में क्या स्टॉप लॉस होता है, क्या टारगेट होता है। सो हम यहाँ एक वीकली व्यू लेके चल रहे हैं क्योंकि वीकली काफ़ी अच्छा फॉर्मेशन बना हुआ है। सो हम चाहते हैं कि एक वीकली व्यू लेके चलें जहाँ पे उन्नीस सौ पचास या सत्तर रुपये का टारगेट लेके चलें। सो वीकली व्यू से अगर हिसाब से हम स्टॉप लॉस अब देखेंगे तो हमने इस दो कैंडल के ये स्टॉप लॉस रखा है। तो लगभग हमने सत्रह सौ पाँच का ये जो लो है इसके नीचे सत्रह सौ का एक स्टॉप लॉस रखा है और इसको हम ट्रेल कर रहे हैं। पोजीशन कब बनाना है आपको, थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम में आप आ जाइएगा। सो थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम में देखो ऑलरेडी ये बेसिकली तोड़ने वाला है और आर एस आई फिफ्टी से ऊपर है। अगर हम पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में आ जाए तो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम में देखो आप ऑलरेडी नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो हम एक पोजीशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं। कल का कल अठारह सौ मार्केट ओपन होते ही मुझे जो लग रहा है अठारह सौ तिरसठ एक टच करेगा। तो आप पोजीशन कल मार्केट ओपन होते ही हम पचास परसेंट क्वांटिटी से बना सकते हैं। तो जी हाँ, बिल्कुल हम बना सकते हैं। अठारह सौ तिरसठ का हम वो करें, इंतजार करेंगे और एक घंटे के व्यू पे देखें तो जैसे ही अठारह सौ छत्तीस ये तोड़ता है तो हमारा नेक्स्ट टारगेट अठारह सौ चौरानवे का हो सकता है। सो आने वाले दो तीन दिनों में हम ये टारगेट अचीव कर लेंगे। लेकिन हमारा व्यू वीकली होगा। हम पंद्रह मिनट और थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में इसलिए कह रहे हैं ताकि हम और जितना नीचे हो सके पकड़ सके। अगर मार्केट कल ओपन होता है तो ओपन होते ही आप इसमें पोजीशन बिल्ड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि देखो ये सारे ये सारे इंडिकेशन कर रहे हैं कि ऊपर की तरफ जाएंगे। तो पचास परसेंट कैपिटल से आपको मार्केट ओपन होने में पोजीशन बनाना है और जैसे ही अगर मार्केट नीचे आती है तो हम उसको एवरेज करेंगे। पचास परसेंट से अगर ऊपर जाती है तो भी हम एवरेज करेंगे। सो वीकली अगर हम देखें तो वीकली हम इसमें सत्रह सौ का एक स्टॉप लॉस लेके चल रहे हैं एंड उन्नीस सौ का एक टारगेट हम लेके चल रहे हैं जो कि ब्रेकआउट का हम इंतजार करेंगे। सो लगभग उन्नीस सौ पचास का टारगेट हंड्रेड पॉइंट हम कैप्चर करने की कोशिश करेंगे इसमें। सो, और दूसरा STOCKS हमारा जो होगा वो आएगा हमारा टी सी एस। सो देखते हैं टी सी एस किस हिसाब से परफॉर्म कर रहा है। सो टी सी एस का व्यू क्या होगा। सो, अगर हम इसको हटा दें, this is super trend and this is pivot. So आप देखो ये हमारे स्ट्रैटेजी पे किस हिसाब से मैच हो रहा है, जो हम हमने आपको स्ट्रैटेजी बताई है। ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, पहला कंडीशन मैच, ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता हुआ स्टॉक आर एस आई, दूसरा कंडीशन मैच, और फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ आर एस आई, तीसरा कंडीशन मैच। तो ये तीन कंडीशन मैच होना इंपॉर्टेंट है। तीनों कंडीशन मैच हो गए किस टाइम फ्रेम में, एक टाइम फ्रेम में जो कि थ्री आवर्स का है। अब नेक्स्ट फोर आवर्स के टाइम फ्रेम में भी मैच होना इंपॉर्टेंट है। तो फोर आवर्स के टाइम फ्रेम में अगर हम देखें तो आप देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर, फिफ्टी नीचे, ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता हुआ stochastic R S I, second condition match, first condition already match, और तीसरा फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ जस्ट फिफ्टी वन को क्रॉस किया हुआ है, तो तीसरा कंडीशन मैच, हम यहाँ पे पोजीशन बिल्कुल बना सकते हैं। इससे पहले भी हमने टी सी एस पकड़ा हुआ था, तो देखिए आइए देखते हैं टी सी एस का कौन सा स्विंग हमने पकड़ा हुआ है। तो आप देखो आ, अगर हम यहाँ परफॉर्मेंस में आ जाए, this is called, ये मैं दिखा रहा हूं ताकि आप एक सीख सको कि स्विंग को पकड़ते कैसे हैं एंड इस पे नजर कैसे बनाए रखते हैं। सो, अगर हम टी सी एस की बात करें, हमने ऑलरेडी टी सी एस में एक प्रॉफिट भी बुक किया, तो ये रहा टी सी एस दो फरवरी को, हमने दो फरवरी को यहाँ पोजीशन बनाया था, कितने पे, थ्री एट थ्री फोर पे। तो आइए देखते हैं दो फरवरी को कहाँ था यार टी सी एस। सो ये देखो thirty first Jan one and second, यहाँ कहीं हमने पोजीशन बनाया था टी सी एस में। अगर डे बेसिस पे हम निकाल लें, सो डे बेसिस पे आ गया हमारा सेकेंड फरवरी, ये फर्स्ट फरवरी, ये सेकेंड फरवरी। सो हमने यहाँ कहीं पोजीशन बनाया था और हमने यहाँ प्रॉफिट बुक किया था। प्रॉफिट क्या था, हाईएस्ट क्या गया था फोर वन एट फोर, और हमने जो बुक किया था फोर वन एट थ्री के अराउंड हमने बुक किया था नाइन फरवरी को। सो नाइन फरवरी को लगभग यहाँ हमने बुक किया था। तो देखो आप ऑलरेडी एक स्विंग हम पकड़ चुके हैं, अब दूसरा स्विंग पकड़ने की तैयारी कर रहे हैं। ये स्विंग तो हमने पकड़ लिया, अब हम एक दूसरा स्विंग पकड़ रहे हैं जो कि बयालीस सौ का होगा। तो यहां से ये दूसरा स्विंग पकड़ेंगे, फिर नीचे आएगा, फिर तीसरा स्विंग पकड़ेंगे। This is what called swing trading, जहां पे हम एक स्विंग पकड़ते हैं। सो, अगर हम चार घंटे के टाइम फ्रेम में देखें तो हमारी तीनों स्ट्रैटेजी मैच हो रही है। अगर हम टारगेट और स्टॉप लॉस की बात कर लें, सो स्टॉप लॉस पहले डिसाइड कर लेते हैं कि स्टॉप लॉस क्या रखेंगे। सो स्टॉप लॉस आप देखो इन तीन कैंडल का लो का हम स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। सो, सबसे तीन कैंडल में से सबसे कैंडल का लो कौन सा है, ये है थ्री नाइन सेवन जीरो, और हमारा सुपर ट्रेंड क्या कह रहा है थ्री नाइन सिक्स जीरो। तो हम थ्री नाइन फाइव जीरो का एक थ्री नाइन फाइव जीरो का हम एक लेके चलेंगे। सो, हम देखते हैं यहाँ। सो, ये रहा T C S. So day basis पे अगर हम देख लेते हैं तो हमारा यहाँ जो मूविंग एवरेज है थ्री नाइन वन टू यहाँ कह रहा है फिफ्टी का मूविंग एवरेज, तो हम इससे थोड़ा सा नीचे रखेंगे, थ्री नाइन जीरो जीरो का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। उसके बाद हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। कौन से टाइम फ्रेम में, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में फिफ्टी परसेंट का कैपिटल डिप्लॉय होगा और नेक्स्ट थर्टी मिनट्स में हमारा नेक्स्ट फिफ्टी परसेंट का कैपिटल डिप्लॉय होगा। तो अब देखो यहाँ पे फिफ्टी को ऊपर जाने देना, ये ट्वेंटी को ऊपर जाने देना है, फिफ्टी को उसके नीचे, तभी पोजीशन बनेगी। अगर हम टारगेट देखें तो टारगेट क्या हो सकता है, तो अगर यहाँ मार्केट खुलता है तो कल के कल हमको बयालीस सौ भी दिख सकते हैं। और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम देखें तो चार हज़ार एक सौ सत्ताईस, चार हज़ार एक सौ सड़सठ और ऑलरेडी इसमें स्ट्रेंथ भी है। सो आप अगर आप देखोगे तो आपको पोजीशन कब बनानी है, जब यहाँ पे आए फोर जीरो सेवन जीरो के अराउंड और फोर जीरो सिक्स थ्री के अराउंड अगर आता है तो हम एक पोजीशन बनाएंगे। तो फोर जीरो सिक्स फाइव हम लेके चलते हैं, फोर जीरो सिक्स फाइव हम उसमें पोजीशन बनाएंगे। सो फोर जीरो सिक्स फाइव के अराउंड हम एक पोजीशन बनाएंगे जहां पे हमारा stop loss three nine thirty nine hundred का होगा, एक सौ पैंसठ रुपये का रिस्क होगा। और हमारे पास यहाँ क्वांटिटी कितनी होगी, अगर हम थर्टी फाइव क्वांटिटी करें तो हमारा risk five thousand seven seven five का होगा मार्केट में, और टाइम फ्रेम होगा फोर आवर्स का, और उसमें हम बयालीस सौ तीस पकड़ने की कोशिश करेंगे। सो ये हमारा रिस्क मैनेजमेंट है। अगर आपका रिस्क एपेटाइट हज़ार के अंडर का है तो आपके पास कितने शेयर होने चाहिए, अगर हम यहाँ पाँच कर दें और अगर हम यहाँ छः कर दें तो आप देखो नौ सौ नब्बे रुपये का रिस्क। अगर आपके पास एक हज़ार रुपये से ज़्यादा आप नहीं खोना चाहते हैं तो आपके पोर्टफोलियो में छः शेयर्स होने चाहिए। इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा, चौबीस हज़ार नौ सौ तीस और नौ सौ नब्बे रुपये का maximum loss, four point one percent का risk, four point one percent का आपका रिस्क है। अगर four two three zero touch होता है तो नौ सौ नब्बे रुपये का प्रॉफिट है। अगर four three nine five touch होता है तो उन्नीस सौ अस्सी रुपये का प्रॉफिट है। तो ये आपका रिस्क एंड रिवॉर्ड है। जो जबकि आप अगर देखोगे हमारा सिक्स थाउजेंड के अंडर का हमारा रिस्क पर ट्रेड है, यानी एक ट्रेड पे छह हज़ार से ज़्यादा नहीं खोएंगे। तो हमारे पास यहाँ कितनी होनी चाहिए, लगभग थर्टी फाइव के अराउंड, जहाँ पे मैक्सिमम लॉस होगा पाँच हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपये के अराउंड। और जो तीसरा और लास्ट शेयर है वो है आइचर मोटर्स। तो आइचर मोटर्स अगर फोर आवर्स का टाइम फ्रेम में अगर देखें, सो ये देखिए ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर फिफ्टी नीचे, पहला कंडीशन मैच, ट्वेंटी से एटी की तरफ जाता है स्टॉक है सही, दूसरा कंडीशन मैच, और तीसरा फिफ्टी को क्रॉस करता हुआ आ रहा है तो तीसरा कंडीशन हमारा मैच। और नेक्स्ट टाइम फ्रेम में अगर हम देखते हैं डे के टाइम फ्रेम में, तो डे के टाइम फ्रेम में भी आप देखो ट्वेंटी मूविंग एवरेज ऊपर फिफ्टी नीचे, स्टॉक से सही नाइनटीन की तरफ है, तो जैसे ये नीचे से ऊपर की तरफ जाता है ट्वेंटी की तरफ, दूसरा कंडीशन हमारा मैच हो जाएगा, और तीसरा आर एस आई बिल्कुल मैच है, फिफ्टी से ऊपर है, हमारे पास पूरा मोमेंटम है, तो हम इसमें पोजीशन बना सकते हैं। हमारा टारगेट क्या होगा, फोर वन नाइन वन के around, four one nine one के अराउंड हमारा यहाँ टारगेट होगा। उस हिसाब से हमको पोजीशन बनाना है। पोजीशन कब बनाना है, पंद्रह मिनट में फिफ्टी परसेंट डिप्लॉय करना है, नेक्स्ट थर्टी मिनट में आपको फिफ्टी परसेंट डिप्लॉय करना है। और अगर हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाए तो मैं इसमें एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि हम पोजीशन बनाएंगे थ्री नाइन थ्री फाइव के around, three nine three five के अराउंड हम पोजीशन बनाएंगे, थ्री नाइन थ्री फाइव के अराउंड, और सैंतीस सौ पचास रुपये का हमारा स्टॉप लॉस होगा। हम बात करें तो स्टॉप लॉस जो हम रखेंगे ये सैंतीस सौ अस्सी है। ये तीन कैंडल का अगर लो आप देखोगे तो थ्री सेवन एट जीरो है सबसे लो, थ्री सेवन एट जीरो। तो हम थोड़ा सेफ साइड लेके चलेंगे, थ्री सेवन फाइव जीरो का एक स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। तो हमारे पास थ्री सेवन फाइव जीरो का स्टॉप लॉस है, जहाँ पे हमारा maximum loss five thousand five fifty का होगा। फोर पॉइंट सेवन परसेंट का मार्केट में रिस्क है। अगर four one two zero touch होता है तो हमारा पहला टारगेट यानी पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का प्रॉफिट। दूसरा अगर four three zero five touch करता है तो ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये का प्रॉफिट हमारा हो जाएगा। ये स्टॉक है आइचर मोटर। तो उस हिसाब से आपको अपनी क्वांटिटी डिसाइड करनी है, आपको स्टॉप लॉस छोटा नहीं रखना है। पहले मैं बता रहा हूं आपको स्टॉप लॉस छोटा नहीं रखना है, आपको अपनी क्वांटिटी मैनेज करनी है। तो आप देखो इसी फोर पॉइंट सेवन परसेंट के रिस्क में हमने कितना एक लाख अठारह हजार का इन्वेस्टमेंट यहां कर दिया, नाइन्टी वन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट यहां कर दिया और one lakh forty two thousand का इन्वेस्टमेंट हमने यहाँ कर दिया। रिस्क हमारा टेन परसेंट से अंदर का है, ये हमें कोशिश करना है। हमारा टोटल पोर्टफोलियो का रिस्क कितना है, टेन परसेंट। हम टेन परसेंट से ज्यादा रिस्क नहीं ले सकते। तो हमने एक स्टॉक्स पे मेरा फोर पॉइंट सेवन परसेंट, दूसरे स्टॉक्स पे सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट और तीसरे स्टॉक पे फोर पॉइंट वन परसेंट। सो ये तीन शेयर है। तो जिस हिसाब से इसका व्यू हमारा डे का है, तो जिस हिसाब से आपको मौका मिलता है उस हिसाब से आपको इसमें पोजीशन बनानी है। थर्टी मिनट्स के टाइम फ्रेम में अगर आता है तो पोजीशन बनाना, अगर नहीं आता तो पोजीशन नहीं बनाएंगे। तो होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। पर्पस है आपको सिखाना, आप सीखिए। ये ट्रेडिंग जर्नल अगर आप चाहते हैं तो प्लीज आप हमें व्हाट्सएप कीजिए, हमारे ग्रुप में नीचे हो जाइए, जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे ग्रुप का, और हमारा एक डेडिकेटेड मैनेजर आपके साथ रिस्क मैनेजमेंट करेंगे। आपका जो भी पोर्टफोलियो, जो भी कैपिटल है, उस हिसाब से हम वर्क करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेते हैं आपसे इजाजत। So keep learning and keep earning with Saturn Capital.